Hello everyone, welcome back. तो निफ्टी की अप्रैल की स्ट्रेटजी अब लाइव हो गई है और इस बार थोड़ा सा हमने कुछ अलग किया है। जैसा कि जो मैं अभी तक निफ्टी की स्ट्रेटजी बना रहा था उसमें मिनिमम 1 लाख का इन्वेस्टमेंट लगता था, अराउंड 90,000 टू 1 लाख रुपीज़, और उसको एडजस्ट करने के लिए भी 90,000 रुपीज़ लगता था। तो काफ़ी सारे लोग ऐसे भी थे कि जिनका ये कहना था कि भाई हमारे पास 2 लाख नहीं है, और इसमें जो है लॉसेज अनलिमिटेड होते थे, हमको बाद में एडजस्ट करना पड़ता था। और एडजस्टमेंट के टाइम पे हर किसी के मैसेज आ रहे हैं कि इसको कैसे एडजस्ट करना है, कब एडजस्ट करना है, थोड़ा सा नीचे आता था। तो इसलिए हमने स्ट्रेटजी में थोड़ा सा बदलाव किया है और चेंज ये किया है कि अब निफ्टी कहीं से भी कहीं भी चला जाए, हमारा लॉस एक लिमिटेड रहेगा। ओके, तो जो ये स्ट्रेटजी है इसको आप बनाएंगे तो इस बार आपका जो मैक्सिमम लॉस है वो 2,500 का रहेगा और जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो 22,000 का रहेगा। जी हाँ, 2,500 और 22,000। और जो आपका इन्वेस्टमेंट है वो 50,000 से कम का लगेगा। अभी अगर आप इसको कल बनाएंगे तो आपका 46,000 का करीब करीब इन्वेस्टमेंट लगेगा। तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी बहुत बढ़िया है, रिस्क रिवॉर्ड भी बहुत फेवरेबल है, और जो प्रॉफिट की रेंज है वो भी करीब करीब 900 पॉइंट की रेंज है। ओके, 900 पॉइंट की रेंज भी एक ज़ोरदार है और उस स्ट्रेटजी का भी हम डिस्कस करेंगे। उसके पहले बात कर लेते हैं थोड़ी सी निफ्टी की। जैसे कि एक वीडियो मैंने आपको बताया था कि मुझे लगता नहीं कि इस महीने की एक्सपायरी जो है वो 17,000 के नीचे होगी। ऐसा लग रहा था कि निफ्टी की एक्सपायरी 17,000 के ऊपर ही होनी चाहिए इस मंथ की, और वीकली में ज़रूर उसके नीचे जा सकता है। वो सेम वैसा ही हुआ, निफ्टी जो है 17,000 के नीचे गया और 2-3 बार 17,000 को ब्रेक करके वहाँ पे क्लोजिंग भी दी और नीचे भी जाने की कोशिश करी, लेकिन हमेशा लास्ट लास्ट में क्या होता था, उसमें रिकवरी आ जाती और वापस से अब ये 17,150 पर है। तो यहाँ पर दो लाइनें हैं, दो लाइनें किस किस चीज़ की है मैं आपको बता देता हूँ। एक तो 17,037, इसके नीचे हम फिर से निफ्टी को सेल करेंगे। ये निफ्टी का सेलिंग का लेवल है। अभी हमारी सेल की पोजीशन नहीं है, हमारी सेल की पोजीशन जो है वो एग्जिट हो चुकी है। 17,150 पर हमारा स्टॉप लॉस था, निफ्टी ने इसको टच किया, उसके ऊपर निकल गया था। हमने 17,150 में निफ्टी का फ्यूचर अपना एग्जिट कर लिया। जो मैं लेवल बता रहा हूँ वो कैश के लेवल है, स्पॉट के लेवल है, फ्यूचर के लेवल नहीं है। ओके, और अभी भी फ़िलहाल हम निफ्टी में सेलिंग पर है, अभी तक हम बाइंग में नहीं गए हैं। जो कंटिन्यूसली फॉलो कर रहे हैं उनको पता है कि निफ्टी में अभी मेरा मोड बेयरिश है। बुलिश में कब बनूंगा आप? बुलिश में बनूंगा 17,680 के ऊपर। जब मार्केट इस लेवल को ब्रीच करेगा तब मैं इसमें बाइंग में जाऊंगा। और जो लोग फॉलो कर रहे हैं उनको मालूम है कि भाई जो मेरे बाइंग के लेवल है वो धीरे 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 घटते जा रहे हैं। जैसे जैसे मार्केट नीचे आ रहा है मेरे बाइंग के लेवल भी नीचे आते जा रहे हैं। ओके, तो निफ्टी का जो हमारा 1 ईयर ट्रेडिंग चैलेंज है एक बार इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर अभी करीब करीब हम 40% के रिटर्न पर चल रहे हैं। या 1 जनवरी से हमने निफ्टी फ्यूचर में स्टार्ट किया था 1 ईयर ट्रेडिंग चैलेंज। ये जो एक स्ट्रेटजी है मेरी, मैं उस पर काम कर रहा हूँ और इस पर हम 10 लॉट पे काम कर रहे हैं। और जो भी हमारा मतलब इंडिकेटर है जैसे ही हमको बताता है बाई सेल करना है तो उस हिसाब से इसमें करते हैं। तो आखिरी जो हमने ट्रेड लिया था वो 9 मार्च को लिया था और इसको आज हमने एग्जिट किया 17,150 पर। तो निफ्टी फ्यूचर में हमारी जो सेल की पोजीशन थी उसको हमने स्क्वायर ऑफ कर लिया है। अभी हमारी सेल में कोई पोजीशन नहीं। अब यहाँ से जो है करीब करीब 120 पॉइंट नीचे हम इसको वापस से सेल करेंगे, या फिर निफ्टी अगर ऊपर जाता है तो हमारा सेलिंग का लेवल भी धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाएगा। तो बहुत ही बढ़िया चल रहा है 1 ईयर ट्रेडिंग चैलेंज। जो लोग भी करना चाह रहे हैं वो इस बात का ध्यान रखें कि इसमें 60% तक का ड्रॉडाउन है, मतलब 11 लाख के इन्वेस्टमेंट है, आपको 6 लाख तक का इसमें लॉस हो सकता है। 10 लाख में एक लॉट में आपको 60,000 रुपये एक्स्ट्रा रखने पड़ेंगे। और एक लॉट में कोई कर रहा है तो 1,10,000 का इन्वेस्टमेंट है तो उसमें अभी 45,000 का आपको यहाँ पर प्रॉफिट दिखेगा। ओके, तो स्ट्रेटजी काफ़ी बढ़िया चल रही है और पूरा एक साल का है। एक साल में हमारा टारगेट है कि हम हमारा पैसा जो है वो डबल हो जाए। ओके, 11 लाख का इन्वेस्टमेंट है तो 11 लाख रुपए हमको प्रॉफिट होना चाहिए। तो मार्च एंडिंग में ही अभी हमको इसमें 40% का रिटर्न इसमें करीब करीब मिल रहा है। ओके, तो बात करते हैं स्ट्रेटजी की। निफ्टी के बारे में मैंने आपको बता दिया क्या है मेरा view short to medium term का। 17,037 के नीचे हम सेल पर हैं, अभी कुछ भी नहीं करने वाले हम फिलहाल। अगर ऊपर ऊपर जाता रहेगा तो भी हम वेट करेंगे और जब मार्केट घूमेगा और सेल का लेवल जैसे ही ट्रिगर होगा तो हम निफ्टी में वापस से सेल में चले जाएंगे। ठीक, तो अब बात करते हैं स्ट्रेटजी की, क्या है वो स्ट्रेटजी और उसका पे ऑफ। तो ये है हमारी स्ट्रेटजी। ओके, ये तो हमने बना ली थी जिस दिन आपको इसको भेजा था टेलीग्राम पे। सबसे पहले मैं अपना अपडेट देता हूँ, तो अगर आप टेलीग्राम पे नहीं हैं तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि सबसे पहले अपडेट वहीं पर आता है, या फिर मेरे व्हाट्सएप के स्टेटस पर। तो दोनों जगह अपडेट दे दिया था जैसे ही स्ट्रेटजी बनी थी। और अगर आपने अभी तक इसको नहीं बनाया तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि अगर आप इसको अब बनाते हैं, जब हमने इसको बनाया था तब इसमें हमारा 50,000 का इन्वेस्टमेंट लगा था। अगर आप इसको अभी बनाते हैं तो आपका इसमें 46,000 के अराउंड इन्वेस्टमेंट लगेगा। और देखिए ये जो स्ट्रेटजी हमारी अभी 700 रुपये के लॉस में चल रही है। ठीक है, हमारा मैक्सिमम लॉस कितना है स्ट्रेटजी में, 3200 का, जो जिस लेवल पे मैंने बनाया। इस लेवल पे अभी अगर आप बनाते हैं और कल मार्केट यदि पॉजिटिव रहता है या फ्लैट भी रहता है तो जो है आपको 700 का बेनिफिट यहाँ पर मिलेगा। इसका मतलब ये है कि अगर हम 3200 में 700 घटा दें तो 2500 रुपये होता है, तो इसमें आपका 2500 का मैक्सिमम लॉस है और जो प्रॉफिट है वो भी आपका 700 रुपये से बढ़ जाएगा। तो जो हमारा यहाँ 21,800 का प्रॉफिट दिखा रहा है तो उधर आपको कितना हो जाएगा, 22,000 प्लस का प्रॉफिट हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर हमने किया क्या है, वही किया है कि हमको एडजस्टमेंट की ज़रूरत ना पड़े, हमने स्ट्रेटजी बना ली, सिस्टम को हमने बंद कर दिया, छोड़ दिया। 4 दिन 5 दिन 10 दिन एक बार खोल के देखिए। जो लोग 5% वाले हैं, जैसे ही 5% आपको मिलता है प्रॉफिट लीजिए, निकल लीजिए। ओके, 5% वालों के लिए इसमें कितना देखना है, 2500 रुपये देखना है। 10% वालों के लिए 5000 देखना है। ठीक, तो अब बात करते हैं इसके पे ऑफ एनालिसिस की। तो निफ्टी यदि 18,000 पे क्लोजिंग करता है 27 अप्रैल तक में, तो हमें इस स्ट्रेटजी में 3200 का लॉस होगा। अगर 16,950 पे बंद होता है तो हमें 700 का लॉस होगा, जो कि आप कल बनाएंगे तो कल आपका नहीं होगा। मतलब आपका ये क्या है, 16,950 एक ब्रेक इवन है। ठीक, ऊपर के साइड में आपका ब्रेक इवन क्या रहेगा, 16,050, ये रहा 700। तो आपको कितने पॉइंट की रेंज मिल रही है यहाँ पर, 900 पॉइंट की रेंज है। इसके बीच में आप प्रॉफिट में रहेंगे। अभी देखिए कैसे सीनेरियो एकदम से बदलेगा। अगर निफ्टी की क्लोजिंग 16,150 पर होती है, ठीक, तो आपको 4,300 का प्रॉफिट मिलेगा। अगर 16,850 पर होती है तो आपको 4,300 का प्रॉफिट होगा। अगर 16,250 पर होता है तो आपको 9,300 का प्रॉफिट मिलेगा, जो कि बहुत अच्छा है 50,000 के इन्वेस्टमेंट में। और अगर 16,750 पर होती है, ये मैं लेवल 27 अप्रैल के बता रहा हूँ आपको, ओके, तो भी आपको 9,300 का प्रॉफिट होगा। आप जैसे जैसे इस रेंज में हम बीच में जाते जाएंगे हमारा प्रॉफिट जो है वो बढ़ता जाएगा। मार्केट अभी बेयरिश देख रहे हैं आप, उसी हिसाब से हमने बनाया है कि इस मंथ अगर थोड़ा नीचे खिसकता है तो क्या पोजीशन रह सकती है। तो उसके बाद अगर 16,350 पर मार्केट बंद होता है तो 14,000 का प्रॉफिट, और उस साइड नहीं जाऊंगा अब मैं। और 16,500 पर अगर बंद होता है तो हमको इसमें मैक्सिमम प्रॉफिट मिलेगा 21,800 का। बट क्योंकि आप इसको कल बनाएंगे और आपको 700 का बेनिफिट मिलेगा और इससे ज़्यादा भी मिल सकता है, तो आपका जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो 22,000 से प्लस हो जाएगा और जो मैक्सिमम लॉस है वो 3200 से घट के 2500 आ जाएगा। तो 2,500 का मैक्सिमम लॉस, 50,000 का इन्वेस्टमेंट और मैक्सिमम प्रॉफिट 22,000 का। तो 22,000 तक तो मेरे को नहीं लगता कोई लेके जाएगा, लेकिन आप इसमें बड़े आराम से 5,000 रुपये मतलब 10% का प्रॉफिट इसमें बना पाएंगे। 10% नहीं बना पाए तो एटलीस्ट आप 5% तो इसमें बना ही लेंगे। और बस क्या है इसमें, निफ्टी भले ही अभी 17,000 के ऊपर चलता रहे, बस एक बार इसको 16,800 आना है। ये एक बार 16,800 आएगा अप्रैल मंथ में कभी भी, और ये आपको 5% का प्रॉफिट दे जाएगा। तो जो 5% वाले हैं उनके लिए कोई दिक्कत नहीं। मार्केट क्रैश होता है, 16,500 की तरफ अगर क्लोजिंग होती है तो आपके लिए बहुत बढ़िया है, इसमें आपको 21-22 हज़ार रुपये मिल सकते हैं। ठीक है, तो कम रिस्क के साथ रिस्क भी कम, प्रॉफिट भी ज़्यादा, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट भी ज़्यादा और जो उसकी रेंज भी ज़्यादा, इसमें सब कुछ है। अब इससे बेटर स्ट्रेटजी जो है नहीं बना सकते। ठीक है, अभी इसमें एक चीज़ और है कि जो आपका 2,500 का लॉस हो रहा है आप उसको भी नहीं चाहते हैं, उसको भी ख़त्म करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है। ठीक है, जैसे कि 18,000 पे अगर क्लोजिंग हो रही है तो 3,200 का लॉस होगा। अब मुझे एक महीने के अंदर ही 3,200 भी रिकवर करना है, तो मैं कैसे करूँगा। ठीक, तो दो में से आप एक चीज़ें कर सकते हैं। जब मार्केट एकदम तेज़ हो जाए तो आप एक दूर का 20 से 25 रुपये का वीकली का कॉल सेल कर सकते हैं, या मार्केट एकदम जब गिरे तो आप जो है 20 से 25 का वीकली के ऑप्शन सेल कर करके 4 हफ्ते में अपना जो है इसको जीरो कर सकते हैं। ठीक, और वो मैं आपको दिखा दूँ, जैसे फॉर एग्जांपल अभी 29 मार्च है, 29 मार्च आज तो थोड़ा लेवल निकल गया, अब तो काफ़ी नीचे आ गया है। कितना आ गया है, 16,000 का 3 रुपये आ गया। ये कल 10 रुपये के ऊपर था, 12 रुपये पे था। तो आप इसको करते तो आपको यहाँ पर कुछ प्रॉफिट यहाँ पर मिल जाता 500 रुपये का, जो कि आपका लॉस को थोड़ा और नीचे लाता है। 6 अप्रैल का देखें तो 6 अप्रैल का कितना चल रहा है, 6 अप्रैल का चल रहा है 16,000 का 10 रुपये चल रहा है, तो आपके 500 रुपये यहाँ पर बच सकते हैं। और उसके बाद 27 अप्रैल का है। तो इस तरह से आपको करना है। मान लीजिए अभी निफ्टी यहाँ से 16,500 17,500 चला जाता है, तो फिर आप वीकली वाली 18,000 की 18,000 को 20-30 रुपये से सेल करने की कोशिश करिएगा। तो इस तरह से एडजस्टमेंट करने के लिए बोलना। अगर आप नहीं भी करेंगे, आप अगर 2,500 का लॉस ले सकते हैं तो बिल्कुल कुछ मत एडजस्ट करिए, और जैसे ही मार्केट एक बार गिरता है तो आप अपना प्रॉफिट लेके निकल जाइए। ठीक, तो ये है एक सिंपल सी स्ट्रेटजी, और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट ठीक ठाक है क्योंकि मार्केट गिर रहा है, लोग हर कोई डाउन साइड देख रहा है। मार्केट जो यहाँ पे आया था वहीं से ये ऊपर घूम रहा है, लेकिन अभी भी हम बेरिश हैं कि थोड़ा ऊपर जाएगा, फिर अगर गिरता है तो ये हमारी रेंज पे आएगा और इसमें हम प्रॉफिट लेके निकलेंगे। नहीं आता है तो ये ऊपर जाएगा, इसके ऊपर निकलेगा तो हम बाइंग करेंगे। और एक चीज़ और है कि इसमें अभी जो हमारा इन्वेस्टमेंट है वो कितना है, 50,000 का है। तो अगर आपके पास 50,000 और है तो हम क्या कर सकते हैं इसमें, जब बीच में अगर लगेगा कि नहीं ये नहीं गिर रहा है, कब एक्सपायरी कब की है, 29 मार्च की एक्सपायरी है, वेडनेसडे को, 30 तारीख को छुट्टी है। तो 29 मार्च को हम देखेंगे कि हम एक और नई रेंज बना लें, जो हमारी रेंज होगी करीब करीब 17,500 से या 17,800 से 16,800 तक की। तो इससे ये रहेगा कि हमारी जो रेंज है वो करीब 1,500 की हो जाएगी, 1,500 से 2,000 पॉइंट की हमारी रेंज बनाने की हम इसमें कोशिश करेंगे। ठीक है, वो रहेगा मार्केट की कंडीशन के ऊपर। अगर ऐसा कुछ करना होगा तो मैं आपको उसका अपडेट दूंगा कि भाई अब हम इसमें ऐसा ऐसा एडजस्ट कर रहे हैं। ठीक, तो ये हमारी स्ट्रेटजी पसंद आई तो शेयर ज़रूर करिए और इसको बनाइए। बनाने के बाद अगर आप बनाते हैं तो मेरे को आप इसका अपडेट ज़रूर करिए कि हमने इसको बना लिया है, और कोई एडजस्टमेंट हो तो आप मेरे को उसके लिए पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप पे भी पूछ सकते हैं और कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। ओके, तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you very much for joining.